जय हिंद। दोस्तों, अगर आप बिहार से बीएड कर रहे हैं या फिर करने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, बिहार की शिक्षा व्यवस्था जो है पूरी तरह से चौपट हो चुकी है। जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि बीएड छात्रों की पाँच साल बाद होगी सेकेंड ईयर की परीक्षा, यानी कि जो बीएड स्टूडेंट है इन्होंने फर्स्ट ईयर की परीक्षा जो दी थी वह पाँच साल पहले दी थी और सेकेंड ईयर की जो परीक्षा होगी वह पाँच साल बाद यानी कि अब होने वाली है। इसका फॉर्म जो है फिलअप हो रहा है। तो आखिर यह मामला है क्या, इसको आपको समझना होगा। तो बने रहे आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि बीएड छात्रों की पाँच साल बाद होगी सेकेंड ईयर की परीक्षा। देखिए, परीक्षा फॉर्म के साथ लगेगा छब्बीस सौ रुपये का चलान। यहाँ पे देखिए, बिहार बिहार विश्वविद्यालय के दूरस्थ शिक्षा निदेशालय के बीएड सत्र 2016 से 18। देखिए, यह मामला है बिहार यूनिवर्सिटी का और बिहार यूनिवर्सिटी जो मुजफ्फरपुर है उसमें जो डिस्टेंस मोड वाले जो स्टूडेंट है, जो डिस्टेंस से बीएड करना चाहते थे, उनकी यह सेशन है। और यह सेशन कब से कब है, 2016 से 18 का है, ठीक है। और इनकी जो फर्स्ट ईयर की परीक्षा हुई थी वह 2017 में हुई थी, ठीक है। उसके बाद अब तक देखिए यहाँ पे उनकी परीक्षा भी हुई नहीं है और यहाँ तक इन्होंने कोर्ट का भी चक्कर लगाया इन स्टूडेंट ने। और इसके बाद वाला भी देखिएगा 2020 में भी जो डिस्टेंस से एडमिशन लिया गया था, ठीक है, उसके लिए फॉर्म भी फिलअप करवा लिया गया था, एग्जाम भी ले लिया गया था, लेकिन उसके बाद भी एडमिशन प्रोसेस पूरी नहीं हुई। तो पूरी तरह से बिहार में जो डिस्टेंस मोड वाला जो शिक्षा व्यवस्था है पूरी तरह से फेल है, ठीक है। रेगुलर है तो रेगुलर में भी देखेंगे तो बहुत सारा डिले होता है, लेकिन वो एक हद तक कुछ सीमित है, सही है। लेकिन डिस्टेंस वालों का यहाँ पे बहुत ही बुरा हाल है। तो इसलिए अगर आप बिहार से डिस्टेंस से करना चाहते हैं, अभी तो खैर बंद है, तो अगर भविष्य में आए भी तो आप लोग सोच समझ के ही करेंगे, ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पे मामला है 2016 से 18 वाले सत्र का, उनका फॉर्म जो है फिलअप होना शुरू हो चुका है, तो उनको छब्बीस सौ रुपये का चलान लगेगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि परीक्षा फॉर्म भरने के लिए छब्बीस सौ रुपये का चलान जमा करना होगा। इसमें सौ रुपये परीक्षा फॉर्म का, दो हज़ार रुपये परीक्षा शुल्क और पाँच सौ रुपये औपबंधिक प्रमाण पत्र का शुल्क। डी के प्रशासनिक पदाधिकारी ललन झा ने पत्र जारी कर कहा कि जिन प्रशिक्षुओं का शिक्षण शुल्क बकाया होगा उन्हें फॉर्म भरने से पहले इन्हें जमा करना होगा। फॉर्म भरने के लिए प्रथम वर्ष का नेट से डाउनलोड कर अंकपत्र, शिक्षण शुल्क का रसीद व दो फोटोग्राफ लाना होगा। जिनका माइग्रेशन जमा नहीं है उन्हें जमा करने को भी कहा गया है। तो देखिए यह मामला बहुत ही पुराना है और यह पुराना मामला जो है फिर से सामने आ चुका है। और देखिए बताइए कि 2016 से 2018 जिनका सेशन है और अभी चल रहा है 2022, देखिए 2018 में इनका कंप्लीट होना चाहिए था बीएड। अब देखिए इतना दिन से जो भी वैकेंसी आई है उसमें ये लोग नहीं बैठ पाए हैं, जो भी सीटेट का एग्जाम है वे लोग सही से दे नहीं पा रहे हैं। मान लीजिए सीटेट का एग्जाम भी अगर ये क्वालिफाई इस बीच में कर जाएंगे तो क्या इनकी डिग्री वैलिड होगी? बिल्कुल नहीं होगी। तो ये जो है शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह से यहाँ पे चौपट है। तो अगर आप लोग भी भविष्य में अगर डिस्टेंस से बीएड करना चाहते हैं तो बिहार से बाहर ही करेंगे तो आप लोग के लिए बेटर रहेगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय।